बार्मेर में थार महोटसव शुरू करवाने की मांग को लेकर शनिवार को बार्मेर की लोगों ने जिला केलेक्टर को ग्यापन सुपा ग्यापन में लोगों ने बताया कि जैसल मेर में जम निरंतर मारू महोटसव हो रहा है तो बार्मेर में पिछले दस वर्षों से थार महो बाड में जले में धार माहसव को फिर से शुरू करवाने की मांग अब मुखर हो चुकी है एक तरफ जान धार माहसव में अपनी रंगा रंग प्रस्तुतिया देने वाले लोक अलाकार और पतिभाह इस माहसव के फिर से शुरू होने का इntजार कर रही है वहीं दूसरी और बाड में जुले की आमजनता भी इस महुशव को लेकर काफी उत्साहित है लेकिन पिछले दस सालों से बंद पड़े थार महुशव को लेकर ना परेटन विभाग अपनी रुची दिखा रहा है और ना ही स्थाने प्रिशाशन ऐसे में थारवासी बेहद नाराज हैं और लगातार ग्यापन के माध्यम से प्रिशाशन को अवगत करवा कर थार महुशव को फिर से शुरू करवाने की मांग लगातार की जा रही है चनिवार को भी लोककला, संगीज से जुरे कलाकारों और बाडमेर के युवाओं ने जिला कलेक्टर को ग्यापन सौप कर थार महुशव को फिर से शुरू करवाने की मांग की है युवा कांग्रिस जुला महासचीफ सरूप शियोल ने बताये की बाडमेर जिले के पुरा तात्विक इध्यास, धार्मीक एवं दर्शने स्तलो के प्रिचार बाडमेर की लोककला एवं संस्कती को अक्षुन बनाने के साथ जिले के लोकलाकारों एवं फनकारों को अंतरा वास्टे मंच दिलाने वाले थार महुसव के बंद होने से स्थाने कलाकार अपनी प्रतिवा से पिछड़ते जा रहे हैं साथी बाडमेर संस्कती, लोककला और पलटन शेत्र भी विलुप्ति की और अग्रसर हो रहा है बाडमेर जिले के लोककलाकार इवं युवाओ के अनुसार जब जेसलमेर जिले में मरु महसव और जालोर में वार्सिक उससफ का अयुजन हो सकता है तो बाडमेर में थार महसव का क्यों नहीं उनके अनुसार बाडमेर में थार महसव का अयुजन ना होना इस्थाने कलाकारों और आमजन के साथ कुठारा गात करने जैसा है युवा कांग्रिस जुला मास चीफ के नितितों में जुला कलेक्टर को सौपे ग्यापन में इस्थाने लोग कलाकारों एवं थारवासियों ने मांग की हैं कि इस्थाने लोगों की भावनाओं के अनुरूप प्रिशाशन शक्रिय भूमिका निभाकर थार महसव को फिर से श की